हलो गैज, आज हम बात करेंगे बहुत इंपोटेंट टोपिक के साथ, आज हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे, कि जो इस्टील बार होती हो, सर्कूलर ही क्यों होता है, रेक्टेंगुलर क्यों नहीं होती है, स्क्वायर क्यों नहीं होता है, जो जानने के लिए 4 रीजन है, पूर्डेट मान लीजिए यह बार है ठीक है इस सेक्शन को जब हम काटेंगे तो ऐसा दिखेगा जब इस पर लोड लगेगी यह पीर के रूप में हो या फिर आपका कॉलम हो जब आप सर्या यूज कर रहे हैं तो इस पर लोड लगेगी इस्ट्रक्चर का लोड आएगा इस्ट्रक्चर मेंबर की लोड आएगी इसका जो लोड होगा यह चारो तरफ सारे डिरेक्शन और सारे एंगल में यह सेम लगेगा किसी भी एंगल में हो 135 डिग्री का हो, 90 डिग्री का हो, 45 डिग्री का हो, 180 डिग्री हो या फिर एनी डिरेक्शन हो सारे डिरेक्शन में इसका लोड सेम ही रहेगा यह first reason है जो circular bar use किया जाता है, rectangular नहीं लिया जाता है square tape का नहीं लिया जाता है, जो सरिया का safe होती है वही first reason है, load distribution are same in all angle and direction second one, center of gravity can't be changed in circular bar center of gravity, माल लिजे, यह आपका surface है यह है circle, circular bar है, यह center of gravity, CG जब यह roll out करेगा, इसका center of gravity can't be change, यह change नहीं हो सकती है ठीक है, support माल लो, यह A है, यह B है, इसको roll out करेंगे तो यह B यहाँ पर आगा, यह आगा, लेकि center of gravity सेम रहेगी, क्योंकि यह circular है अब हम बात करते है, rectangular की, माल लिजे, यह rectangular है, यह A, B, C, D है इसको जब roll out करेंगे, तो इसका center of gravity क्या होगा, change हो जाएगा center of gravity, change हो जाएगा, यह diagonal पर, ठीक है, इसलिए rectangular का, या फिर square का, use नहीं किया जाता है second reason है, third reason, moment of inertia, can't be change, इन्हे circular bar, moment of inertia भी change नहीं होती है circular की, supported, यह circular है, moment of inertia, center से same ही हैगा, क्योंकि moment of inertia है, I से denote करते है है, I is equal to, amr square by 2, r क्या है, radius है, radius, कहीं भी, radius सेमी आएगा, radius चेंज नहीं होगी, moment of inertia, can't be change in circular bar, अब रही बाद, rectangular की, rectangular का हम देखेंगे, moment of inertia, support rate माल लिजे, यह A है, यह B है, अगर moment of inertia, B के coding लेते हैं, यह हमारा length B आएगा, अगर हम A के coding लेते हैं, length A आएगा, जब कि A और B बोथ हा not same length, circular bar यूज किया जाता है, support rate, यह A steel bar है, circular steel bar है, इसको जब हम bend करेंगे, चाहें आप ring के रूप में करें, fourth one, circular bar, we can easily bend him, any shape, without crack, support rate, यह circular bar है, इसको आप stirrup के रूप में bend करनी है, stirrup बनानी है, ति यह आप easily इसको मोड सकते हैं, bend कर सकते हैं, बट रही बात, अगर यह चिपता है, या फिर rectangular है, या फिर square bar है, आप जब इधर की तरफ जाएंगे, तो यह bend नहीं होगा, यह automatically crack हो जाएगा, इसलिए हमारा जो four point है, circular bar we can easily bend in any shape without crack, थेक है, तो हमारा four important point है, जिसके वज़े से circular bar की ही use किया जाता है, rectangular या फिर any types of shape, use नहीं किया जाता है, जो bar होती है, तो circular ही होता है, यह four specific reason है, scientific reason है, four point, यह mind में याद रखना पड़ेगा, यह interview के बहुत बड़ी question है, हम ऐसा यह interview में पुछी जाती है, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो like करिए, subscribe करिए, लोगों के साथ share करिए, thank you.